नमस्कार दोस्तों, Geography6thClass का आज हमारा पार्ट टू है। इसमें हम चैप्टर नंबर टू और थ्री लेने वाले हैं और कल ये पूरी हो जाएगी, है ना, अपनी सिक्स्थ के एनसीईआरटी कल के लेसन में पूरी हो जाएगी। यानी इस प्रकार हम क्या कर रहे हैं कि मतलब बहुत ही संक्षिप्त में, जैसे यूपीएससी में क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्री, प्री और मेंस के हिसाब से, उसके हिसाब से हम लेसन ईजिली कवर कर लेंगे। तो इस लेसन की जो पीडीएफ फाइल है हमारे TELEGRAM CHANNEL पर आपको मिल जाएगी। TELEGRAM CHANNEL का नाम है study IAS with Dharmendra jakhar और TELEGRAM CHANNEL का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज का चैप्टर सेकंड। और एनसीईआरटी का यूपीएससी प्री के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि यूपीएससी क्या करती है, जब भी पेपर सेट होता है मेरे हिसाब से तो इन्हीं टेक्स्ट बुक को, को ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है कि इनमें से पेपर सेट किया जाता है। इसलिए एनसीईआरटी का प्री के लिए तो बहुत ही डिमांडेड रहती है और मेंस में भी इनका काफ़ी रोल होता है। और वैसे भी जो न्यू एस्पिरेंट है ना, उनको अपनी शुरुआत कहाँ से करनी चाहिए, एनसीईआरटी किताबों से करनी चाहिए। लेकिन सभी से भी एनसीईआरटी किताबें नहीं पढ़नी है। इन लेसन के माध्यम से आप तरीका सीखोगे किस प्रकार अपनी एनसीईआरटी से आपको नोट्स बनाने चाहिए। ठीक है, आपको एक शानदार तरीका मिल जाएगा। जैसे मैंने ये नोट्स बनाए तो ये मैंने अपनी एग्जाम के लिए बनाए कि मुझे जैसे, अ, मुझे भी IAS प्री एग्जाम में बैठना है तो उसके अकॉर्डिंग मैंने ये लेसन बनाए हैं ताकि मेरा भी पूरा रिवीजन चलता रहे और आप लोगों के जो न्यू एस्पिरेंट है उनको भी मैं अपनी मतलब सहयोग कर पाऊँ किसी कंडीशन पर, जो भी टॉपिक है उनको किस प्रकार हम ईजी भाषा में पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अ, इसमें ये टॉपिक है ग्लोब, अक्षांश और देशांतर। बहुत ही सामान्य टॉपिक है, सब लोग जानते हैं अक्षांश और देशांतर क्या होता है, लेकिन बेसिक सी यहाँ पे कुछ चीज़ें होती है जो कि कई बार यूपीएससी एग्जाम में पूछी जा सकती है। जैसे एक तो आपको ये ग्लोब दिख रहा होगा ना यहाँ पे, तो जो ये पृथ्वी का अक्ष दिखा रहा है ना, कि जैसे नॉर्मली हम मानते हैं कि, अ, नब्बे डिग्री का कोण यूँ बनता है, ठीक है, लेकिन हमारा अक्ष कैसा है, पृथ्वी का जो अक्ष है, और ये अक्ष कैसे डिसाइड है कि मतलब आप ये बोल बता सकते हो कि सूर्य का प्रकाश मतलब किस प्रकार आता है। यानी आप मान सकते हो कि जैसे ये अक्ष माना गया है ना, अभी जो हमने यहाँ पे आप समझने की कोशिश करना, हमारा जो पृथ्वी का अक्ष है ना ये है, ठीक है, ये अक्ष है, और इसको मानते हैं कि ये लगभग कितना है, अ, अपने समतल कक्ष से कितना कोण बनाता है, साढ़े छियासठ डिग्री का ये कोण बनाता है, और लगभग आप ये मान सकते हो कि साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है पृथ्वी, ठीक है। तो पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी झुकी हुई है, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। और इन सब का क्या प्रभाव पड़ता है, तो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर किस प्रकार आता है ना, कैसे लंबवत प्रकाश आता है, कैसा किरणें तिरछी आती है, तो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होते हैं। तो इससे आप ये कह सकते हो कि पृथ्वी की जो टिल्टेड सिचुएशन है ना, यानी पृथ्वी की जो झुकी हुई कोण की स्थिति है, इसकी वजह से क्या होता है, पृथ्वी की जो ऋतुएं बनती है, मौसम जो बनता है ना, वो काफ़ी प्रभावित होता है। तो यहाँ से ऐसे क्वेश्चन निकल आते हैं कई बार। सिंपल एक क्वेश्चन देखेंगे कैसा क्वेश्चन आया इससे जुड़ा हुआ। तो अक्ष क्या है, सबसे पहले छोटी छोटी परिभाषा इनको जान लो आप कि पृथ्वी जिस काल्पनिक रेखा पर घूर्णन करती है, तो अक्ष का झुकाव कितना है, साढ़े तेईस डिग्री, और कोण कितना बनाती है कक्ष से समतल से, ये कोण बनाती है साढ़े छियासठ डिग्री। देखो इसको एक बार दोबारा से समझने की कोशिश करना, ये पृथ्वी का अक्ष है मतलब, ठीक है, ये पृथ्वी का अक्ष मतलब एक काल्पनिक अक्ष माना गया है कि पृथ्वी इस हिसाब से मतलब झुकी हुई है। तो यहाँ से मतलब इस अक्ष के सहारे मतलब घूर्णन करती है, एक अक्ष के सहारे। और ये जैसे पृथ्वी का जो कक्षीय समतल है, जो ये कक्षीय समतल है, ठीक है, तो ये कोण कितने डिग्री का हुआ, साढ़े छियासठ डिग्री का कोण हुआ। और झुकी हुई कितनी है, जैसे नॉर्मल हम देखें पृथ्वी को तो नब्बे डिग्री का ऐसा बनता है, तो साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, ठीक है। ये बात समझ गए होंगे, बहुत आसान बात है। इसके अलावा विषुवत वृत्त क्या है, तो विषुवत वृत्त है वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है। जैसे यहाँ पे आप देखना, ये विषुवत वृत्त है, ठीक है, इसको ऐसे बनाते हैं। या सामान्य भाषा में जैसे हम ये समझे कि हम मैप में समझते हैं, तो ये जैसे हमारी जो पृथ्वी है उसमें जीरो डिग्री जो वाली रेखा है वो क्या है, विषुवत वृत्त है। और ये सब डिसाइड होता है मतलब सूर्य के प्रकाश के हिसाब से, मतलब एक काल्पनिक रेखा मानी गई है, ऐसी कोई रेखा खींची नहीं गई है कहीं, केवल इनको मान के चलते हैं कि इस प्रकार सूर्य का प्रकाश आता है, ये हमारा कटिबंध जोन होता है। जैसे ये जैसे विषुवत होता है तो विषुवत के ऊपर क्या होता है, नॉर्थ गोलार्ध हो गया, इसमें साउथ गोलार्ध होता है। तो ये सब सिचुएशन के हिसाब से इनको काल्पनिक रेखा मानी गई है, ठीक है। इसके अलावा अक्षांश क्या होते हैं, ये बहुत ज़रूरी है आपका जानना कि सिंपल सिंपल छोटी छोटी बातें हैं वो जानना बहुत ज़रूरी है, ताकि क्योंकि आप जैसे आप इलेवन ट्वेल्थ क्ला, क्लास क्लास की किताबें पढ़ते हो ना, तो क्लास में उसमें ये होता है कि छोटी छोटी जो शब्दावलियाँ हैं उसमें वहाँ पे इतनी अच्छे से समझाई नहीं गई है, इसलिए सिक्स क्लास से सेवन्थ क्लास से आप पढ़ के जाते हो तो वहाँ पे आपको पढ़ना बहुत आसान हो जाएगा। तो छोटी छोटी बातें जानना बहुत ज़रूरी है। तो अक्षांश क्या है, आपने पहले ये जान लिया कि विषुवत वृत्त क्या है। विषुवत वृत्त मतलब ये हो गया एक पूरी पृथ्वी पर एक हमने काल्पनिक रेखा खींच दी है ना, गोल आकार, वो क्या है उसके हिसाब से डिसाइड कर लिया कि यहाँ पे नॉर्थ गोलार्ध है, उसके साउथ में साउथ गोलार्ध है, ठीक है। अक्षांश क्या हो गया, अक्षांश है समानांतर रेखा, यानी विषुवत रेखा। हाँ, सबसे पहले हमने विषुवत वृत्त खींचा और इसके क्या करते हैं फिर समानांतर जो रेखाएं होती है ना, जैसे बीस डिग्री, चालीस डिग्री, साठ डिग्री, ये क्या है, ये लेटीट्यूड्स है ना, ठीक है। तो विषुवत वृत्त से दूर पर स्थित सभी समानांतर वृत्त क्या होते हैं, आपकी अक्षांश रेखाएं होती है। जैसे आपने पढ़ा होगा ना कि जैसे अपना इसी को मान लेते हैं, ये जीरो डिग्री है, ठीक है, ऊपर, तो इसके ऊपर एक डिग्री, दो डिग्री ऐसे करके नब्बे डिग्री तक होता है। और ऐसे ही साउथ में होता है नब्बे डिग्री तक, यानी नब्बे डिग्री नॉर्थ और नब्बे डिग्री साउथ, ठीक है। ये अक्षांश होगी। तो अक्षांश कौन सी है, सामान्य भाषा में आप मैप में देखो जो पड़ी रेखा है ना, मतलब क्षैतिज वाली, ये अक्षांश है। जो खड़ी रेखाएं होती है ना वो देशांतर होती है। सामान्य भाषा में ये चीज़ है कि अक्षांश देशांतर क्या होते हैं और इनके हिसाब से हम एकदम बिल्कुल लोकेशन जान सकते हैं। इसलिए पढ़ना भी बहुत जरूरी होता है कि कौन सा देश, कौन सा शहर किस लोकेशन पर है, कौन उसका अक्षांश क्या है, यानी लेटीट्यूड क्या है, या उसका लॉन्गिट्यूड क्या है। लॉन्गिट्यूड मतलब हो गया आपका देशांतर। तो पृथ्वी को हम ताप कटिबंध में बांट सकते हैं। यदि आप ये मैप मैंने जानबूझ के एनसीईआरटी के यहाँ पे शामिल कर दिया ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए, ठीक है। और जैसे इसमें पृथ्वी के ताप कटिबंध में हम बांटते हैं। अब ताप जो आपका ताप कटिबंध है वो कैसे बांटा जाता है, तो सूर्य का प्रकाश किस हिसाब से आता है उस हिसाब से माना जाता है। जैसे हम मान के चलते हैं कि जैसे जीरो डिग्री है तो जीरो डिग्री पर सूर्य का प्रकाश सर्वाधिक आता है ना, ये मानते हैं कि जैसे ये हमारा सूर्य है तो सर्वाधिक यहाँ पे आता है ना, सीधी रेखा यहाँ पे रहती है, वर्ष भर वर्ष में सबसे ज़्यादा यहीं रहते हैं। फिर जैसे कर्क रेखा तक मतलब सीधी रेखा रहती है और मकर तक फिर रहती है। उसके बाद में क्या होता है, जैसे सूर्य की किरणें क्या होती है, तिरछी होने लगती है, तो तापमान भी वहाँ पे कम होने लगता है। तो ताप कटिबंध कैसे बांटे गए हैं, सूर्य के प्रकाश के आधार पर इन्होंने मान लिया कि इस प्रकार ये ताप कटिबंध है, ठीक है। जैसे सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि उष्ण कटिबंध कौन सा है, यानी आपका ट्रॉपिकल जोन कौन सा है ना, इसको गर्म जोन भी बोलते हैं। तो आप ये मान के चलो तेईस से तेईस यानी कर्क से मकर रेखा के बीच में ये जो जोन है ना, कई बार औसत लेते हैं, इनका एवरेज लेते हैं, तो तीस डिग्री नॉर्थ से तीस डिग्री साउथ तक क्या मानते हैं, तीस डिग्री नॉर्थ से तीस डिग्री साउथ, ठीक है। इसको क्या मानते हैं, पूरे जोन को ट्रॉपिकल जोन, यानी ये हो गया आपका उष्ण कटिबंध जोन मानते हैं इसको। मतलब कहने का मतलब है यहाँ पे सर्वाधिक तापमान रहता है इस जोन में, ठीक है। जैसे पढ़ लेते हैं, कर्क व मकर रेखा के बीच के सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर में सिर के ठीक ऊपर होता है और सर्वाधिक उष्मा की प्राप्ति होती है। यानी ये जो जोन उन्होंने बना दिया है पहले से कि इस जोन से ऊपर क्या होता है, सूर्य का सीधा प्रकाश कभी नहीं आएगा। लेकिन जैसे सूर्य कभी यहाँ होता है फिर ऊपर जाता है ना, ठीक है, फिर यहाँ पे यहाँ तक इसकी मैक्सिमम होता है कि कर्क रेखा तक ही सीधी रेखा मतलब सीधी किरण पड़ती है दोपहर के समय, है ना। इक्कीस जून को आपने सुना होगा कि नॉर्थ गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। तो ये सिंपल आप चीज़ समझ रहे होंगे कि इसको उष्ण कटिबंध नाम क्यों दिया गया कि एवरेज इन्होंने मान लिया कि यहाँ पर सर्वाधिक तापमान रहता है और सूर्य की किरणें यहाँ तक सीधी रहती है दोपहर में कम से कम एक बार, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है। अगला जैसे आपका जोन हो गया कौन सा, टेम्परेट जोन यानी शीतोष्ण कटिबंध। शीतोष्ण कटिबंध कौन सा है आपका, साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ, यानी आप यूं एवरेज ले लो कि तीस से साठ के बीच में, ठीक है भाई, शीतोष्ण कटिबंध जोन आपका। साउथ में भी सेम जोन होगा। अब शीतोष्ण कटिबंध जोन होगा तो आप जैसे जैसे ऊपर जाओगे ना तापमान कम होगा, यानी टेम्परेट होगा, यानी एक सम कंडीशन होगी जहाँ पर ज़्यादा ताप, न तो ज़्यादा तापमान होगा न कम होगा, एक मिड मान ले सकते हैं, टेम्परेट जोन मान सकते हैं। तो इसको हम कहाँ से लेते हैं कि उत्तरी गोलार्ध में ये हो गया आपका कर्क रेखा से लेकर उत्तरी ध्रुव वर्त तक। उत्तरी ध्रुव वर्त इसको माना गया साढ़े छियासठ डिग्री को उत्तरी ध्रुव वर्त और साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण ध्रुव वर्त। तो ये वर्त है, वर्त हो गया ना, मतलब पूरे पृथ्वी पर एक गोलाकार एक आप काल्पनिक रेखा खींचते हो, ठीक है, वही हो गया। सबसे पहला तो हमारा विषुवत वर्त हो गया, यानी पूरी पृथ्वी पर गोल एक रेखा उन्होंने काल्पनिक रेखा खींचती है ना। तो ये हो गया आपका शीतोष्ण कटिबंध। शीतोष्ण कटिबंध आप मैप में देखना ये है डायग्राम में, और ये उष्ण कटिबंध हो गया। तो मुख्य रूप से आप जोन की बात करो तो कितने जोन होंगे हमारे पास, एक जोन ये हो गया, दूसरा जोन हो गया और तीसरा जोन हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा, तीसरा जोन आपका हो गया ध्रुव वाला, यानी शीत कटिबंध हो जाएगा। तो तीन जोन हो गए, एक उष्ण कटिबंध, एक शीतोष्ण कटिबंध और एक आपका शीत कटिबंध हो जाएगा, ठीक है। शीतोष्ण कटिबंध क्या हो गया, दक्षिण गोलार्ध में ये हो गया मकर रेखा से लेकर दक्षिण ध्रुव वर्त तक, ठीक है। दक्षिण ध्रुव वर्त आप समझ रहे होंगे, मैप डायग्राम इसमें देखना ईजिली समझ में आ जाएगा। लास्ट में आपका हो गया शीत कटिबंध। शीत कटिबंध क्या है, इसको फ्रिजिड जोन बोलते हैं, यानी शीत यानी जमा हुआ, एक तरह से हम कह सकते हैं। यहाँ पे जो टेम्परेचर हमेशा रहता है बहुत ही कम रहता है, जीरो के आसपास या उससे कम रहता है, ठीक है। तो इसमें उत्तरी ध्रुव वर्त से ध्रुव तक हो गया, उत्तरी ध्रुव तक, और ये दक्षिण ध्रुव से हो गया दक्षिणी ध्रुव वर्त से दक्षिणी ध्रुव तक हो गया। इसमें क्या होता है, यहाँ पे सूर्य क्षितिज से ज़्यादा ऊपर नहीं उठता। आप क्षितिज का मतलब क्या होता है, जैसे आप सुबह या शाम देखते हो ना, सूर्य जब सुबह उदय होता है तो हमें क्षितिज पर दिखाई देता है, ठीक है। या शाम को हम देखते हैं कि जब सूर्य अस्त होता है तो हमें क्षितिज से दिखाई देता है। वैसे ही होता है कि ध्रुवों पर क्या होता है, वहाँ पर सूर्य का प्रकाश है ना सीधा नहीं चमकता है, यानी क्या होता है वहाँ पर तिरछा आता है, तो वहाँ पर मतलब ज़्यादा प्रकाश नहीं आता। आप दोनों, आप दो पोल पे, पोल की बात करोगे तो वहाँ पर क्या होगा, क्षितिज से ऊपर सूर्य नहीं आता है, आप ये मान के चल सकते हो, क्योंकि सूर्य के प्रकाश जो है वहाँ पर किरणें तिरछी है, सिंपल सी बात है। तो ये ईजिली आप समझ गए होंगे इस डायग्राम को देखिए, भारत मतलब ये भारत के पृथ्वी के जो कटिबंध है ईजिली आपके समझ में आ गए होंगे। आगे टॉपिक देखते हैं, देशांतर क्या होते हैं। तो अक्षांश आपने समझ लिया, सिंपल सा ये जैसे पृथ्वी है तो ये जो पड़ी लाइन है ना, ये क्या हो गया आपकी अक्षांश होगी। जीरो डिग्री हो गया, तीस डिग्री हो गया, साठ डिग्री हो गया, नब्बे डिग्री हो गया, तो ये अक्षांश रेखाएं होती है। अब आपका जानने की बात है देशांतर क्या है। तो देशांतर जैसे ये होता है, जैसे ये देशांतर है, ठीक है। देशांतर में क्या होता है, ये लाइनें ऊपर वाली है, इसको लॉन्गिट्यूड बोलते हैं, लॉन्गिट्यूड हो गया आपका देशांतर, ठीक है। तो देशांतर में आप देखना सभी रेखाएं क्या होती है, ध्रुव से ध्रुव की ओर है, और ये ध्रुवों के पास आते आते क्या हो जाती है, एक जगह मिलने लगती है, ठीक है। यहाँ से कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसे देशांतर क्या है, किसी भी स्थान की स्थिति जानने के लिए अक्षांश के साथ देशांतर की जानकारी बहुत आवश्यक होता है, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल एनसीईआरटी में दिया कि एक टोंगा द्वीप है ना प्रशांत महासागर में, और एक मॉरिशस का एग्जाम्पल दिया है। मॉरिशस द्वीप कहाँ पे है, हिंद महासागर में। दोनों एक ही अक्षांश पर है, यानी कितने पर है, ट्वेंटी दक्षिण, ट्वेंटी डिग्री साउथ इसमें अक्षांश पर है, लेकिन इनकी सही अवस्थिति कैसे पता चलेगी, देशांतर से ही पता चलेगी, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल इस मैप में देखना आप, मॉरिशस कहाँ है, यहाँ पे हिंद महासागर में देखना आप, और आपका हो गया टोंगा द्वीप हो गया प्रशांत महासागर में। आप मैप में देखना प्रशांत महासागर दोनों तरफ है, कंफ्यूजन मत होना, प्रशांत महासागर दोनों तरफ है ना, पृथ्वी गोल है इसलिए। तो आपका टोंगा द्वीप कहाँ पे है, यहाँ पे प्रशांत महासागर में, या तो इसको यहाँ मान लो, नहीं यहाँ पे भी मान सकते हो टोंगा द्वीप को, ठीक है। तो इसको आप देखोगे कि दोनों बीस डिग्री साउथ पर है अक्षांश पर, तो ऐसे तो फिर हम जान नहीं पाएंगे कि मतलब कौन सी सही सिचुएशन है, तो फिर हमें उसका देशांतर भी पता होना चाहिए। जैसे टोंगा का देशांतर कितना है, 175 वेस्ट देशांतर है उसका, और इसका कितना है मॉरिशस का, इसका हो गया 57 डिग्री 5, ये पूरी देशांतर में। तो सही देशांतर होने से हमें पता चल गया कि मॉरिशस की लोकेशन क्या है, और जीपीएस इसी आधार पर काम करता है, आपके अक्षांश और देशांतर के आधार पर। तो ये एग्जाम्पल देखिए हम समझ सकते हैं। अब यहाँ पे देखो एक लोकेशन आ गई टोंगा, तो आपको जानना चाहिए कि टोंगा कहाँ पे है। यूपीएससी में जो geography से जुड़े हुए प्री में क्वेश्चन आते हैं ना, वो कैसे आते हैं, वो आते हैं मैपिंग के क्वेश्चन आते हैं। तो जानबूझ के मैंने इसलिए मैप बना के इसमें बताया है, और आप कोशिश करो मैप की प्रैक्टिस कर लो अच्छे से ना, अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे ना तो मेंस के एग्जाम में इतना फायदा होने वाला है। जैसे ये मैप जो होता है पाँच सेकंड आठ सेकंड लगते हैं इसको बनाने में, इस पर आपको कोई भी चीज़ ड्रॉ करनी हो ना बहुत आसान हो जाता है आपके लिए। मेंस के अंदर अच्छे मार्क्स लाने हैं, आपको वैल्यू एडिशन करना है तो अपने मैप, जैसे आप एनसीईआरटी वगैरह पढ़ते हो ना, वहाँ से इंडिया का मैप हो गया, वर्ल्ड का मैप हो गया, डायग्राम हो गया, उनकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लो आप, बहुत फ़ायदा मिलता है इसका। अभी ये बातें नॉर्मल लग रही है, लेकिन जब नंबर आते हैं ना मेंस में, नंबर ऐसे नहीं आते हैं, ऐसे ही इंटरव्यू कॉल नहीं होता, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। आप जानते हो कितना खतरनाक कंपटीशन है।
तो ये छोटी छोटी जो बातें मैं यहाँ पे बताता हूँ, इनको आप नोट कर लिया करो कि कैसे वैल्यू एडिशन कर सकते हैं। ये ये मैप आपको ऐसे नहीं लगता, इस मैप से मैं क्या करूँगा, जैसे मैं इसको बहुत सारा, बहुत सारी जगह इस्तेमाल करूँगा। यदि ये I R का आ रहा है तो मैं I R में इस मैप को यहाँ पे खूब इस्तेमाल करूँगा कि अभी इंडिया और चाइना में क्या हो रहा है ना। जैसे चा, चाइना की जो आपकी स्ट्रिंग ओपल्स पॉलिसी वगैरह उनको मैं यहाँ पे इस्तेमाल करके इस मैप में बता दूंगा। इसके अलावा इस मैप में मैं विश्व कोई विश्व का कोई प्राकृतिक खनिजों का क्वेश्चन आ रहा है। इस साल आपने एक लोह इस्पात वाला क्वेश्चन देखा होगा ना कि किस प्रकार लोह इस्पात का एक ट्रेंड बदल रहा है, तो उसको मैं दिखा दूंगा इस मैप पे। तो कहने का मतलब है बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर हम इसको कर सकते हैं, सिंपल सिंपल तरीके से इसको कर सकते हैं। देशांतर आपके समझ में आया होगा कि देशांतर क्या है, कि किसी भी देशांतर का मतलब क्या है। सबसे पहले वैसे सिंपल चीज़ें समझ में आती है कि देशांतर का मतलब क्या है कि वह काल्पनिक रेखा जो उत्तरी व दक्षिणी ध्रुव को मिलाती है। जैसे ये होगी पृथ्वी और ये रेखा हो गई, जैसे ये खड़ी वाली रेखाएं होती है ना, ये देशांतर होता है। इसमें क्या होता है कि इस इन रेखाओं के माध्यम से हम क्या सीख सकते हैं, इनसे ये सीख सकते हैं कि किस प्रकार हम किसी एग्जैक्ट लोकेशन का पता लगा सकते हैं। बहुत ही सिंपल वे में होती है। तो सिंपल भाषा में तो ये हो गया ना भाई, आपकी खड़ी लाइनें क्या है, देशांतर है। ठीक है, परिभाषा देखनी हो तो वह काल्पनिक रेखा जो उत्तरी व दक्षिण गोलार्ध को मिलाती है। देशांतर के बीच की दूरी को हम क्या करते हैं, अंशों में मापते हैं, डिग्री में मापते हैं। ठीक है, जैसे आपने ये देखा ना कि बीस डिग्री ये लिखा हुआ है, बीस डिग्री, आगे कुछ और लिखा है, ठीक है, तो डिग्री हो गया। आगे लिखा होता है और और बीस लिखा हो तो उसको क्या वहाँ पे मिनट दर्शाते हैं। ठीक है, आगे मानो कोई और लिखा है कि इक्कीस हो गया, ठीक है, वहाँ पे डबल ऊपर डबल ये इन्वर्टेड कॉमा होता है। यहाँ पे सिंगल जो दिखा रहा है ना वो दिखाता है मिनट वाली लाइन को, और डबल वाला दिखाता है सेकंड को। इसमें कंफ्यूजन कभी मत होना, बहुत आसान होता है। तो हम यहाँ पे थे कि देशांतर के बीच की दूरी को डिग्री में मापते हैं। ठीक है, तब प्रत्येक डिग्री अंश को मिनट में विभाजित करते हैं और मिनट को फिर सेकंड में विभाजित करते हैं। ये समझ में आया होगा इजीली, बहुत आसान बात है। जैसे यहाँ पे अभी मॉरिशस का हमने लिया यहाँ ना कि जैसे 57 डिग्री 5 है ना, फिर फाइव जो हमने लिया fifty point seven point five degree है ना, वो इसका भी आगे कुछ होता तो उसको जैसे ट्वेंटी आगे होता तो उसको ट्वेंटी मिनट हो गया, और आगे सेकंड में है कोई जैसे जीरो एक सेकंड है तो वो सेकंड में हो जाएगा, ऐसे उसको लिखते हैं ना। आगे जैसे है, इसके अलावा हम देखेंगे कि देशांतर के बारे में कहा है ये अर्धवृत्त है तथा उनके मध्य की दूरी ध्रुव की तरफ बढ़ने पर घटती है तथा ध्रुव पर शून्य हो जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना, समझना इस कोशिश को, एक डायग्राम से ही हम समझने वाले हैं। जैसे ये है, इसके बारे में ये कहा कि एक क्वेश्चन आ सकता है कॉन्सेप्ट बेस पर कि जो आपकी देशांतर रेखाएं होती है ना, देशांतर रेखाओं के मध्य की जो दूरी है सबसे सर्वाधिक कहाँ पे होती है, एक तो ये क्वेश्चन आ सकता है। तो आप देखना भूमध्य रेखा पर इनकी दूरी सर्वाधिक होगी, किनकी, देशांतर रेखाओं की। और देशांतर रेखाएं जो जो ध्रुव की ओर जाती है ना तो इनके बीच की दूरी घटती जाती है। ये आपको नक्शे में दिख रहा होगा कि जैसे देशांतर रेखाएं ध्रुव की ओर आती हैं तो इनकी दूरी क्या होता है, पास पास होने लगती है।
जबकि आप अक्षांश रेखाओं को देखो, यहाँ अभी अक्षांश रेखाओं का एक मैप देखते हैं, जैसे ये अक्षांश रेखाएं हैं, तो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी देखना समान रहती है, चाहे ध्रुव की ओर बढ़े या कहीं इक्वेटर की तरफ आए, इनकी दूरी समान रहेगी, याद रखना। ये अपनी अक्षांश रेखाएं, इसमें मैप में आपको दिख रही होगी अक्षांश रेखाएं। तो मतलब अक्षांश रेखाओं का क्या होता है, दूरी समान रहती है। इस कॉन्सेप्ट को पकड़ लो आप, दिख रहा होगा इन दोनों के बीच की, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी है ना समान रहती है, ठीक है। लेकिन इनका आकार घटता है, कहाँ पे घटता है, मतलब जैसे सबसे बड़ा आपका वृत्त कौन सा हो गया, विषुवत वृत्त होता है। लेकिन जो जो हम दूरों की तरफ जाते हैं तो ये अक्षांश का जो इसकी लंबाई है ना वो घट गई है। इनकी जो लंबाई होती है ना, जैसे जैसे इक्वेटर की ओर आ जाते हैं इनकी लंबाई क्या होती है, बढ़ती चली जाती है। तो कॉन्सेप्ट क्या है कि विषुवत विषुवत वृत्त सबसे बड़ा वृत्त हो गया, इनकी सबसे बड़ी लंबाई हो गई और इनके बीच की दूरी समान रहती है, ठीक है। किनकी, अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी समान रहती है। लेकिन देशांतर के मध्य अलग अंतर होता है। देखो इस कॉन्सेप्ट को समझना कि देशांतर के अंदर सबसे बड़ी बड़ी दूरी इनके बीच में होती है इक्वेटर पर, बाद में जैसे जैसे ध्रुव की तरफ जाते हैं इनकी इनके बीच की दूरी क्या होती है, कम होने लगती है। एक जगह ये होता है कि दोनों मतलब ध्रुव पर ए, एक साथ आके मिलने लगती है ना, तो इनके बीच की दूरी घटती है, ठीक है। ये और ये अर्धवर्त है, यानी फुल वर्त नहीं है, अर्धवर्ती है, ठीक है। जबकि वो क्या था आपका इक्वेटर वाला क्या था या अक्षांश रेखा वाला क्या है, वह एक वृत्त होता है, फुल वृत्त है, मतलब वो अर्धवृत्त नहीं है। तो ये कॉन्सेप्ट है, ये समझ गए होंगे आशा कर रहा हूँ, बहुत आसान है। और इसको दोबारा एक बार पढ़ लेते हैं, क्या कह रहा है कि ये अर्धवर्त है, कौन, देशांतर था, उनके मध्य की दूरी ध्रुवों की तरफ, इनके मध्य की दूरी, ये क्या लिखा है, ये अर्धवर्त था, उनके मध्य की दूरी ध्रुवों की तरफ बढ़ बढ़ने पर घटने लगती है। बिल्कुल सही, आसान बात है। था ध्रुव पर शून्य हो जा, शून्य हो जाती है, क्योंकि ध्रुव पर जाके अक्षांश वाली मिल जाती है ना आपस में, जहाँ सभी देशांतर जो रेखाएं होती है आपस में मिल जाती है। सभी देशांतर रेखाओं की लंबाई समान होती है, मतलब समान होती है, अर्धवर्त हो गया ना, लंबाई इनकी समान होती है, ठीक है, लेकिन मध्य की दूरी घटती बढ़ती रहती है। जबकि अक्षांश रेखाओं की लंबाई भिन्न होती है। अब अभी हमने बात किया था, दोबारा देख लेते हैं, ये अक्षांश वाला बनाते हैं तो इसके अंदर सबसे बड़ा अक्षांश आपका हो गया विषुवत वृत्त, लेकिन जैसे जैसे हम दूरों की ओर जाते हैं तो इनकी लंबाई क्या होती है, कम होती चली जाती है। लेकिन उसमें ऐसा नहीं है, किसमें, देशांतर की लंबाई सबकी सेम होती है और ये अर्धवर्त होता है, जबकि अक्षांश वाला क्या है, फुल वर्त है। इसमें यदि समझ में नहीं आया तो बहुत आप ये कर सकते हो कि वैसे आसान है, comment करना कि समझ में नहीं आया तो हम कोशिश करते हैं, या कोई आप एक काम करना, यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो समझ लेना, बहुत आसान है, इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है। क्योंकि यहाँ से इसलिए इस इस बात पर इसलिए जोर दे रहा हूँ कि यहाँ से क्वेश्चन आएगा, जब क्वेश्चन आएगा प्री में तो ऐसे क्वेश्चन आएगा कि भाई देशांतर और अक्षांश की तुलना वाला क्वेश्चन आएगा कि अक्षांश रेखा क्या होती है, अक्षांश एक फुल वर्त है भाई, एक एकदम बिल्कुल सर्किल में फुल है, जबकि देशांतर क्या है, अर्धवर्त है। अब देशांतर ये क्वेश्चन कर लेगा कि देशांतर की सबसे ज़्यादा जो दो देशांतर रेखाओं के बीच में सबसे ज़्यादा दूरी कब है, विषुवत वृत्त पर है ना, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आएगा। आगे जैसे आपका हो गया प्रमुख जो देशांतर आपकी रेखा है वो क्या है, प्रमुख यामोत्तर, यामोत्तर देशांतरी है, ठीक है, प्राइम इसको मेरिडियन नाम दिया गया है, ये क्या ग्रीनविच नाम दिया है। इसको क्या है कि मतलब जैसे यहाँ पे मान लिया कि कहीं से तो पृथ्वी का कोई केंद्र माने ना, तो इन, इन्होंने क्या कर दिया, जो लंदन में जो वहाँ की राजकीय वेधशाला है है ना, उसको ग्रीनविच उसी को मानकर रख लिया कि यही मतलब जीरो डिग्री देशांतर है, ठीक है। इसके फिर जीरो डिग्री इन्होंने मान लिया कि जैसे फिर इसके तरफ ये मान के चलते हैं कि इस तरफ यदि मतलब हमें काउंट करना हो तो प्लस कर देना है, इस तरफ काउंट करना हो तो हमें माइनस कर देना है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम देखते हैं कि प्रमुख इसमें हो गया राजकीय वेधशाला लंदन को मानकर इसके क्या पूर्व पश्चिमी देशांतर रेखाओं की गणना की जाती है। इसके अलावा 180 डिग्री जो पूर्व पश्चिम देशांतर रेखा वो एक ही रेखा होती है। 180 डिग्री को क्या माना गया, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा माना गया। जैसे हम एग्जाम्पल देखते हैं, ये हमारा मैप है ना, जीरो डिग्री यहाँ पे लंदन वाला हो गया जीरो डिग्री, ठीक है। और जैसे हम, जैसे आपको कोई काउंट करने के लिए बोले कि इस तरफ आपको जाना है, यानी जीरो डिग्री से, क्योंकि ये पूर्व में आता है ना, और सूर्य उदय कब होता है, सूर्य उदय पहले पूर्व में होता है, क्योंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, ये पश्चिम आ गया। तो जब भी आपको कोई काउंट करना हो ना, तो यहाँ वाले को प्लस करना है। जैसे एग्जाम्पल के लिए इंडिया कहाँ पे, इंडिया लगभग साढ़े बाईस डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री हमारा वो मानक समय है ना, तो हम इस जीरो डिग्री से कितना आगे, साढ़े पाँच घंटे आ गए, ठीक है, तो प्लस कर दिया। यही बयासी डिग्री यहाँ पे करना होता आपको माइनस पश्चिम वाले में, तो इसको माइनस कर देते कि ये जो यहाँ पे कुछ लोकेशन होगी ना, वो जीरो डिग्री से साढ़े पाँच घंटे मतलब इसको माइनस कर देना आपको, यहाँ पे कम टाइम है अभी, है ना, तो सिंपल है। तो ग्रीनविच वाला आपको समझ आ गया होगा कि ये क्या है। इसको एक काल्पनिक रेखा मान लिया गया कि लंदन वाली जो रेखा है ना, इसको देशांतर जीरो डिग्री को मान लिया गया है, ठीक है। और 180 डिग्री क्या है, इस एक ही रेखा है, जैसे ये मैप है ना, तो यहाँ पे 180 डिग्री इसको मान के चलते हैं कि ये जीरो डिग्री हो गया और 180 डिग्री गोलाई पे एक ही है। तो जब पृथ्वी गोल है ना, तो ये दोनों रेखाएं क्या है, एक ही रेखा है, और यही अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा इसको माना गया है। 180 डिग्री पूर्वी पश्चिम देशांतर को ही क्या माना गया है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा माना गया है। और एक 2008 में ऐसा क्वेश्चन आया गया है कि निम्न में से कौन सा जल डमरू मध्य यानी कौन सी जलसंधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के सर्वाधिक निकट है, ठीक है। तो इसके अंदर आंसर आपका हो गया बेरिंग जलसंधि। क्यों है, देखो बेरिंग जलसंधि कहाँ पे, अपना ये वर्ल्ड का मैप है ना आपका, ये आपका दक्षिणी अमेरिका हो गया, ठीक है, यहाँ पे उत्तरी आपका उत्तरी अमेरिका हो गया। देखो मैं ये कितनी आसानी से यहाँ पे ये वर्ल्ड के मैप बनाता हूँ ना, क्योंकि मेरी अच्छी प्रैक्टिस हो गई है तो मुझे कोई ज़्यादा इसमें टेंशन नहीं होती है। अब यहाँ पे इंडिया ये सब आ जाएगा, ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, ठीक है। तो एक सौ तीस रेखा कौन सी है, एक सौ यहाँ पे मानते हैं, ठीक है। तो आपका बेरिंग जलसंधि कहाँ पे, बेरिंग जल जलसंधि कहाँ पे, यहाँ पे है ना। बेरिंग जलसंधि किसको अलग करती है, बेरिंग जलसंधि प्रशांत महासागर को जोड़ती है और आर्कटिक महासागर को जोड़ती है ना। अलग किसको करती है ये, जैसे यहाँ पे भी बेरिंग जलसंधि, क्योंकि पृथ्वी गोल है ना, तो ये अलग करती है इन दो महाद्वीपों को, है ना, एशिया को और उत्तरी अमेरिका को बेरिंग जलसंधि अलग करती है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि जैसे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के सब सर्वाधिक निकट कौन सी है, बेरिंग जलसंधि, बी आंसर हो गया इसका। तो ऐसे क्वेश्चन आप है ना प्रीवियस ईयर के जैसे जैसे हम चैप्टर पढ़ रहे हैं, आप, आप भी प्रैक्टिस करना, क्योंकि आप जानते हो सभी क्वेश्चन का यहाँ पे चर्चा होने वाली नहीं है, हो भी नहीं सकती, नहीं तो फिर सिक्स क्लास के एनसीईआरटी में हम बैठे रहेंगे। तो आपको कोशिश ये करना है कि प्रीवियस ईयर के पेपर आपको देखते रहना है।
इसके अलावा जैसे देशांतर व समय क्या है, जैसे इसकी गणना करना, एक क्वेश्चन ऐसा गणना वाला आ सकता है, देशांतर व समय। एक देशांतर पर स्थित सभी क्षेत्रों का एक ही समय होगा। जैसे अभी हम बात करें कि जीरो डिग्री पर कोई भी देशांतर पर कोई क्षेत्र आपका स्थित है, कि इस जीरो डिग्री पर कोई स्थित स्थित है ना, यहाँ पर जैसे एक बजा है तो पूरे देशांतर पर ही वही सेम टाइम होगा। देशांतर पर, पूरे देशांतर पर सेम टाइम होता है, याद रखना, ठीक है। ये इसके लिए काउंट करते हैं। इसको गणना विधि भी देखते हैं, देखो क्या करते हैं, कैसे काउंट करते हैं इसको। आप जानते हो कि पृथ्वी चौबीस घंटे में क्या करती है, एक घूर्णन अपना पूरा करती है, यानी तीन सौ साठ डिग्री पूरा घूर्णन करती है। एक घंटे में कितना घूर्णन करेगी, ये पंद्रह डिग्री हो जाएगा, ठीक है, पंद्रह डिग्री हो जाएगा एक घंटे में, और चार मिनट में हो जाएगा आपका एक डिग्री, है ना। अब आपके लिए बहुत आसान है इसको काउंट, जब भी काउंट करना हो ना बहुत आसान है, आप रट्टा मत मारना, एकदम ये लॉजिक है, एकदम इसको समझ लेना कि भाई एक घंटे में पंद्रह डिग्री काउंट करती है। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं हम, चलो इंडिया वाला एग्जाम्पल हम लेते हैं, ठीक है, कि जैसे यहाँ पे हमारा है जीरो डिग्री मानते हैं यहाँ पे, ठीक है, जीरो डिग्री है ये, और इंडिया यहाँ पे है साढ़े बयासी डिग्री। तो अभी हमने क्या कहा, एक घंटा बराबर कितना था, पंद्रह डिग्री, और ये हमारा वाला कितना है, लगभग नब्बे मान के बयासी है ना, यानी तो आप ये मान के चलो पंद्रह चौक साठ है ना, तो चार घंटे तो ये हो गए, पंद्रह चौक साठ और पिछहत्तर हो गए, पंद्रह पाँच, अच्छा ये हो जाएगा। देखो इसको काउंट कर लो, पंद्रह और पाँच को काउंट किया तो कितना हो गया आपका, सेवेंटी फाइव डिग्री तो आ गया है, लगभग पाँच घंटा हो गया। फिर ऊपर जो ये है ना साढ़े सात है ना, ठीक है, आधी घंटा ये हो गया। तो बहुत आसान होता है, आप समझ गए होंगे। जैसे ये जीरो डिग्री है, ठीक है, जीरो डिग्री से हमारा इंडिया है साढ़े बयासी डिग्री, तो ये आपका साढ़े पाँच घंटे का अंतर आएगा। कैसे निकाला, वही हो गया ना, एक घंटा बराबर पंद्रह डिग्री अंतर में। बहुत आसान होता है, इसको आप देखना, पॉज करके समझने की कोशिश करना, बहुत आसान होता है। यहाँ से एक क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों, इसलिए मैं इसको जानबूझ के ये मैंने यहाँ पे डाला है कि आ सकता है। और ग्रीनविच से आपको जैसे भी कोई भी क्वेश्चन काउंट करवाए ना आपको, ठीक है, काउंट करवाए तो आप ये रखना कि पूर्व में इसको प्लस करना है और पश्चिम में इसको माइनस करना है। आप कैसा भी क्वेश्चन आए उसको इस थीम पर आपको लेके चलना है। क्यों है ये सब, क्यों है? क्योंकि आप जानते हो कि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, इसलिए सूर्य उदय सबसे पहले कहाँ होता है, पूर्व की तरफ होता है, ठीक है। जैसे हम जानते हैं ना कि हमारे, जैसे हमारा इंडिया है ना, जैसे इस मैप में देखना, इंडिया के अंदर सर्वाधिक सबसे पहले सूर्योदय कहाँ होता है, नॉर्थ ईस्ट की तरफ होता है ना। तभी तो इंडिया में कई बार चर्चा में रहता है ना कि हमारा टाइम जोन जो है चेंज होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे तो बहुत मतलब जैसे हमारे यहाँ सुबह मॉर्निंग होती है तो उससे पहले यहाँ पे लगभग ये होता है कि चार बजे सुबह मॉर्निंग हो जाती है, हमारे यहाँ छः बजे होती है, कई जगह सात बजे होती है ना, तो यहाँ बहुत जल्दी मॉर्निंग हो जाती है, यानी जल्दी सूर्य उदय होता है। तो ये इसलिए टाइम जोन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा एक आईएएस प्री दो हज़ार तेरह में भी क्वेश्चन आया हुआ है कि इसी टॉपिक से आया हुआ है कि अलग अलग ऋतुओं में दिन समय और रात्रि के समय विस्तार में विभिन्न विभिन्नता के कारण क्या है, कि अलग अलग ऋतुओं का मतलब बनना कैसे होता है, इससे पूछा हो गया है। तो इसके अंदर आप यदि अटेम्प्ट लेते हो, अलग अलग ऋतुओं में दिन समय और रात्रि समय में विस्तार में विभिन्न विभिन्न किस कारण से होता है, तो ये होता है कि जैसे पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन करती है, एक तो लग सकता है हाँ भाई अक्ष के घूर्णन करने से तो दिन रात की स्थिति बदलती रहती है, ठीक है। इसके अलावा पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय रीति से परिक्रमण, स्थान की अक्षांश स्थिति, और एक है पृथ्वी का नत अक्ष परिक्रमण, ये है आपका टिल्टेड, मतलब पृथ्वी की जो है ना टिल्ट अक्ष है ना, ये इसका आंसर होगा आपका डी आंसर होगा, ठीक है। ये अभी हमें पढ़ गया है कि पृथ्वी पृथ्वी का झुकाव है ना, उसकी वजह से ये मतलब सिचुएशन बनती है कि ये दिन रात का जो अंतर आता है ना, समय का विस्तार का, इस टिल्टेड मतलब सिचुएशन से आता है। तो सामान्य तौर पर अच्छी चीज़ें आप जैसे चैप्टर पढ़ते हो तो ईजिली आप प्रीवियस ईयर के पेपर निकालने की कोशिश करना कि किस प्रकार क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इसमें जैसे एक सिंपल सा एक छोटा सा टॉपिक है पृथ्वी की गतियाँ, मोशन ऑफ द अर्थ्स, है ना। तो मोशन ऑफ द अर्थ में ये हम पढ़ के चुक, आ चुके हैं पहले भी कि हमारा साढ़े तेईस डिग्री का यहाँ पे झुकाव है और साढ़े छियासठ डिग्री का पृथ्वी कक्ष पर क्या करती है, कोण बनाती है। तो आपका ये मकर रेखा होगी, कर्क रेखा होगी, इनको आप इजीली समझ सकते हो। तो पृथ्वी की गतियों को क्या करते हैं, पृथ्वी की गति दो प्रकार की होती है। एक तो अपने ही अक्ष पर घूर्णन करती है, उसको घूर्णन बोलते हैं, अपने ही अक्ष पर घूमना, यानी चौबीस घंटे के अंदर अपना एक चक्कर पूरा कर लेती है पृथ्वी। एक होता है परिक्रमण, जो कि हमारा लगभग तीन सौ पैंसठ छियासठ दिन में होता है ना पूरा सूर्य के चारों ओर, उसको बोलते हैं परिक्रमण। इनके कारण क्या होता है, इनके कारण होती है ऋतुएं बनती है, आपका ये ध्यान रखना है क्वेश्चन, ऋतुएं बनती है। इसमें एक आपका परिदीप्तिवर्त क्या होता है, तो इसको बोलते हैं सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन, है ना, इल्यूमिनेशन, परिदीप्तिवर्त। तो परिदीप्तिवर्त देखो इस डायग्राम में आप देखना, थोड़ा सा जूम करता हूँ, इसमें दिखाया हुआ है कि वह स्थिति जहाँ पे मतलब वह रेखा दिन रात को अंतर करती है ना, उसको बोलते हैं प्रदीप्ति, प्रदीप्तिवर्त, ठीक है। आ सकता है ऐसा फैक्चुअल आ सकता है, कोई यहाँ से डायग्राम से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि ये कि प्रदीप्ति वर्त क्या होता है, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन क्या होता है, ठीक है, दिन रात को विभाजित करने वाला ऐसा वर्त है। तो जानबूझ के मैं ये ये बॉक्स वगैरह ये डायग्राम इसलिए लेके आया हूँ कि यूपीएससी क्या करती है, यही इन बॉक्सेस ये क्वेश्चन बनाती है, छोटे छोटे क्वेश्चन बना लेती है, उठा लेती है यहाँ से। तो आपको ये ध्यान रखना है, एनसीईआरटी पढ़ते समय जो साइड में बॉक्स दिए हुए हैं ना, इनको विशेष तौर पर ध्यान रखना है, ठीक है। ये एक डायग्राम जैसे अच्छा डायग्राम है, यहाँ पे ये दिखा रहा है कि अलग अलग जैसे पृथ्वी की परिक्रमण और ऋतुएं कैसे बनती है। इसको सिंपल तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे हम यहाँ पे मान के चलते हैं, जैसे 21 जून को यदि लेते हैं, आपको पता है कि अभी जैसे हम उत्तरी गोलार्ध में, अभी हम जहाँ पे बैठे हैं वो उत्तरी गोलार्ध है ना, हमारी पृथ्वी का उत्तरी गोलार्ध है। तो और अभी जैसे मार्च चल रहा है ना, मार्च चल रहा है, तो 21 मार्च की सिचुएशन ये मान सकते हैं यहाँ पे। जैसे अभी आज हमारा 26 मार्च हुआ है ना, तो 21 मार्च को सिचुएशन क्या रहती है कि सूर्य उत्तरायण हो गया है ना, सूर्य उत्तर की ओर आने लगा है। तो इसमें आप देखना उत्तरी ध्रुव पर क्या होगा, इस समय हमारी जो वसंत ऋतु वो अभी खत्म होने वाली है ना, वसंत ऋतु है यहाँ पे, और दक्षिण में क्या होगा, यहाँ पे दक्षिण ध्रुव की ओर क्या होगा, शरद ऋतु वहाँ पे होगी। इक्कीस मार्च की बात है, ठीक है। इक्कीस मार्च से जैसे हम जैसे ग्रीष्म काल में जाएंगे अब, है ना, तो उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, अभी हमारी गर्मी आने वाली है, सिंपल सी बात है, गर्मी आने वाली है, इसका मतलब सूर्य कहाँ है, उत्तरी गोलार्ध में है, और मतलब सूर्य उत्तरी गोलार्ध में है तो इसका मतलब 21 जून को आप क्या करोगे, देखोगे कि 21 जून को सूर्य सर्वाधिक हमारा जो उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन हो गया, क्योंकि यहाँ पे सीधा चमक रहा है। कहाँ पे, उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा पर सूर्य जून में क्या है, सीधा चमक रहा है, इसलिए यहाँ पे क्या होता है, हमारी ग्रीष्म ऋतु है। कब है, आप ये मान के चल सकते हो हमारी ग्रीष्म ऋतु अब शुरू हो गई है, हमारा जो वसंत है वो चला गया है, अब जाने वाला है या लगभग समाप्त हो चुका है, और हमारा ग्रीष्म ऋतु अब शुरू हो गई है। आजकल तो वैसे ऐसा हो गया कि ग्रीष्म ऋतु बहुत मतलब चरम जलवायु घटनाओं की वजह से समझ में नहीं आ रहा क्या चल रहा है ना, ऐसी घटनाएं हो रही है, लेकिन एक इस आदर्श स्थिति यही होती है ना।
ठीक है, तो इक्कीस जून का क्या हो गया आपका उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन, और दक्षिण गोलार्ध का फिर क्या हो जाएगा, ये मतलब दक्षिण गोलार्ध में तो अभी शीत ऋतु हो गई वहाँ पे, है ना। ठीक है, इसके अलावा जैसे तेईस सितंबर को समझते हैं आप, तेईस सितंबर और इक्कीस जो मार्च आप इसको समझ सकते हो। ये क्या होता है, इस समय क्या होता है, विषुवत वृत्त पर क्या होता है, सूर्य सीधा चमकता है। यानी दो दिन ऐसे हो गए जहाँ पर इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को, है ना, ठीक है, जहाँ पर दिन रात बराबर होते हैं इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को। और इक्कीस जून को क्या होता है, कर्क रेखा पर मतलब सबसे बड़ा दिन होता है। और इसके विपरीत क्या होता है, बाईस दिसंबर को, यानी दक्षिण जो आपका है दक्षिण गोलार्ध, उसके अंदर सबसे बड़ा दिन होगा बाईस दिसंबर को, क्योंकि यहाँ पे सूर्य दक्षिणायन है और सीधी प्रकाश कहाँ पे आ रहा है, मकर रेखा पर आ रहा है। तो ये सीधा सा मतलब एक डायग्राम, इसको आप एनसीईआरटी पढ़ के भी समझ सकते हो, ऐसे डायग्राम को भी समझ सकते हो, ठीक है, आसान है। यहाँ पे मैंने लिख भी दिया है, जैसे इसमें जो इस डायग्राम में जो भी बातें यहाँ पे लिख दी है मैंने कि ये इसमें उत्तर अयनांत क्या होता है, समर सोलिस्टाइस क्या होता है, तो इस ये होता है इक्कीस जून सूर्य कर्क रेखा पर सीधा चमकता है। ये क्वेश्चन आ सकते हैं ऐसे, मतलब समर सोलस्टाइस क्या होता है, ठीक है। इक्कीस जून सूर्य कर्क रेखा पर सीधा चमकता है। उत्तरी गोलार्ध ग्रीष्म ऋतु पर सबसे बड़ा दिन और दक्षिण गोलार्ध में क्या होता है, इसकी विपरीत स्थिति होती है। दक्षिण ये अयनांत भी आ सकता है ना, विंटर सोलिस्टाइस, तो ये क्या होता है, बाईस दिसंबर को होता है, सूर्य मकर रेखा पर लंबवत होता है, दक्षिण गोलार्ध ग्रीष्म ऋतु होती है और सबसे बड़ा दिन होता है, और उत्तरी गोलार्ध में क्या होता है, इसकी विपरीत कंडीशन होगी, यानी शीत ऋतु हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा एक होता है इक्विनॉक्स, यानी विषुव बोलते हैं इसको। इक्विनॉक्स की कंडीशन क्या है, इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को जब सूर्य विषुवत वृत्त पर सीधा चमकता है या सीधे किरणें पड़ती है तो वो क्या होता है, पृथ्वी पर दिन रात की स्थिति बराबर बनती है। और ये कंडीशन कब होती है, तेईस सितंबर और इक्कीस मार्च, ये याद रख लेना, चार तारीख यहाँ पे दी गई है, बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। तो इसमें तेईस सितंबर को क्या होता है, तेईस सितंबर को हम जानते हैं कि हमारे तो अब धीरे धीरे ठंड आने लगती है तो सर्द ऋतु कहेंगे हम उत्तरी गोलार्ध में, और दक्षिण गोलार्ध में उसमें वसंत ऋतु आती है। और इक्कीस मार्च, जैसे इक्कीस मार्च में हमारे यहाँ वसंत ऋतु है क्योंकि अब गर्मी आने लगी है, और दक्षिण गोलार्ध में सर्दी आने लगी है तो सर्द ऋतु होने लगती है। तो ये बहुत ही आसान चैप्टर यहाँ पे था, मतलब आसान भाषा में मैंने समझाने की कोशिश की है, फिर भी नहीं समझ में आया तो आप comment बॉक्स में comment करना कि ये समझ में नहीं आया, दोबारा समझाने की कोशिश करते हैं comment बॉक्स के माध्यम से। या आप सिंपल तो मेरी मानो तो ये हो सकता है कि कोई भी चीज़ आपको मतलब समझ में नहीं आती है ना, तो आप थोड़ा यूट्यूब कर लिया करो कि हाँ ये चीज़ समझ में नहीं तो कहीं से मैं कर लेता हूँ। ऐसा ही करना चाहिए, मैं भी एक स्टूडेंट हूँ आपकी तरह, और बस ये है कि मेरा थोड़ा अनुभव है तो मैं उन चीज़ों को लेकर अच्छा पढ़ा सकता हूँ। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।